आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
In this question we have given a charge of 60 coulomb passes through an electric lamp in a 2 minute, then the current in the lamp is. तो हमें बताना था करंट इन द लैम्प। तो आपको पता है करंट आई की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। क्या क्या हमें गिवन है, चार्ज क्यू की वैल्यू हमें गिवन है कितना, 60 कूलम चार्ज पास करता है थ्रू एन इलेक्ट्रिक लैम्प, कितने टाइम में, टी हमें गिवन है कितना, 2 मिनट, 2 मिनट में। तो हमें बताना था कि इलेक्ट्रिक लैम्प से कितनी करंट पास करेगी। तो आपको पता होगा आई इक्वल्स टू क्या होता है, rate of flow of charge is equals to current होता है। तो यहाँ पे करंट का आप फार्मूला पढ़ते हो D Q by D T. D Q क्या होता था, किसी भी क्रॉस सेक्शन से फ्लो होने वाला चार्ज। डी टी क्या होता था, कितने टाइम में चार्ज फ्लो किया। अगर मैं मान लेता इस तरह से, हमारे पास देखो ये लैंप था, यहाँ से चार्ज फ्लो हो रहा है तो ये उसका ये क्रॉस सेक्शन हो जाएगा, ठीक। इतने क्रॉस सेक्शन से जो चार्ज ऐसे फ्लो करेगा, ये चार्ज जो फ्लो कर रहा होगा डी टी टाइम में, तो हमारा करंट कितनी हो जाएगी, लेट से इस क्रॉस सेक्शन से डी क्यू चार्ज फ्लो किया डी टी टाइम में, तो करंट आई की वैल्यू कितनी हो जाती है, D Q by D T. ये हमारा आता है डेफिनेशन। आप सारी वैल्यू पुट कर दोगे आपको आंसर मिल जाएगा। यहाँ पे देखो आई डी क्यू क्या था हमारे पास, देखो यहाँ पे देखो डी क्यू मतलब फ्लो ऑफ चार्ज कितना था, 60 कूलम। तो आ जाएगा हमारे पास देखो 60 डिवाइडेड बाई डी टी, कितने टाइम में, 2 मिनट में। तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास टाइम की वैल्यू 2 मिनट में। बट ये मिनट है गिवन है तो इसको आप 60 में कन्वर्ट, ओ सॉरी आप इसको सेकंड में कन्वर्ट करोगे क्योंकि करंट हमारा एम्पियर में आ रहा है। तो मिनट को सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए आप 60 से मल्टीप्लाई कर दोगे, क्योंकि आपको पता है एक मिनट में 60 सेकंड होता है, तो 60 से मल्टीप्लाई करोगे 60 60 कैंसिल हो जाएगा, तो जो करंट आ जाएगी उसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, 0.5 एम्पियर। वन बाई टू किसके इक्वल होगा, 0.5 एम्पियर के। यही हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। इसको आप ऐसे भी कर सकते थे I equals to Q by T वाले फॉर्मूले से। तो क्यू कितना था गिवन है 60 कूलम, टी कितना था 2 मिनट, वहां से भी वही सेम आंसर आता। तो आंसर क्या होगा, option number 3। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।